Now students लेते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री। आपको बोल रहा है the square of which of the following would be odd number. ठीक है, इनमें से कौन सा नंबर ऐसा है जिसका स्क्वायर करने पे आपको ऑड नंबर मिलेगा। तो बच्चों यहाँ सिंपल सा एक रूल होता है, ऑड नंबर के स्क्वायर हमेशा ऑड होते हैं, इवन नंबर का स्क्वायर हमेशा इवन होता है, याद रखिएगा। ठीक, सो मैं आपको एग्जांपल दिखाता हूँ। जैसे कि मान लो मैंने एक ऑड नंबर ले लिया 39, ये ऑड है, सबको पता है। ऑड नंबर क्या होते हैं, जो नंबर टू से डिविजिबल नहीं होते। 39 एक ऑड नंबर है, तो ऑड नंबर का अगर स्क्वायर करोगे, ठीक है ना, 39 एक ऑड नंबर है, तो ऑड नंबर का अगर आप स्क्वायर करोगे तो आपको ऑड नंबर ही मिलेगा। आपके सेटिस्फेक्शन के लिए मैं दिखा देता हूँ यहाँ पे कैलकुलेटर में आपको 39 का स्क्वायर करो, यानी कि 39 इंटू थर्टी नाइन, ठीक, कितना आ रहा है 1521, कितना आ रहा है 1521, जो कि क्या है एक ऑड नंबर है भाई। 1521 वन से एंड हो रहा है ना, तो ऑड नंबर है। ठीक है, अगर ये ऐसे नंबर से एंड होता जो टू से डिविजिबल होते हैं, जैसे कि जीरो से, फोर से, सिक्स से, है ना, एट से, ऐसे, तो वो इवन होता, तो ये भी ऑड हो गया। इसी तरीके से जो इवन नंबर होते हैं, ठीक, बस आपके सेटिस्फेक्शन के लिए दिखा रहा हूँ, जैसे 84, 84 4 से एंड हो रहा है, 4 एक इवन नंबर है, 2 से डिविजिबल है, तो 84 भी टू से डिविजिबल होगा, तो ये क्या है इवन नंबर है। ठीक, तो अगर आप इवन नंबर लोगे तो इवन नंबर का जो स्क्वायर होता है वो इवन होता है, आप देख सकते हो यहाँ पर। ठीक, 84 इंटू एट्टी फोर कितना आ रहा है आपके पास 7056, ठीक, 7056। ठीक है स्टूडेंट्स, सो ये देखिए ये भी क्या है एक इवन नंबर है। बस यही रूल आपको यहाँ पर याद रखना है। और ये रूल आप, मैंने तो आपको सिंपल 39 84 की हेल्प से बताया है, आप ये रूल चाहे टू डिजिट के नंबर पे लगा दो, ये टू डिजिट का नंबर है ना, ये भी टू डिजिट का, आप इसको थ्री डिजिट के नंबर पे भी लगा सकते हो। ठीक है ना, तो जैसे कि बच्चों यहाँ पे ध्यान से चेक करो 431, ठीक, तो 431 क्या है एक ऑड नंबर है, है कि नहीं बताओ। तो 431 का जो स्क्वायर होगा ना, आपको एग्जाम में करके नहीं दिखाना, बस आपको एग्जाम में लिखना है, ये स्टेटमेंट लिखना है आपको एग्जाम में। क्या, यहाँ पे देखिए ये स्टेटमेंट लिखना आपको, the square of odd number is odd and the square of even number is even. ठीक, ऑड नंबर का स्क्वायर ऑड होता है एंड इवन नंबर का स्क्वायर इवन होता है, इसलिए जो यहाँ पर आपको ऑड नंबर दिखेंगे, जैसे कि 431 ये एक ऑड नंबर है तो उसका स्क्वायर भी क्या होगा ऑड नंबर, और 7779 ये भी एक ऑड नंबर है तो उसका स्क्वायर भी क्या होगा ऑड होगा। ठीक, तो इसका क्योंकि ये खुद ही क्या है ऑड नंबर है, इसलिए इसका स्क्वायर भी ऑड होगा। ये भी ऑड नंबर है, लास्ट में 9 आ रहा है, 9 एक ऑड नंबर होता है, तो इसका स्क्वायर भी क्या होगा आपके पास ऑड होगा। ठीक, तो बस किसका ऑड है ये आपसे पूछा था, तो हम बोलेंगे here 431 and 7779 are odd number, hence the square of 431 and 7779 will be odd number. ठीक है स्टूडेंट, समझ गए? तो बस ये इसका आंसर है। और एक बात और बता दूं, यहीं पे इस नंबर को देखो, ये इवन है, ये कैसा नंबर है इवन है, है ना भाई, सिक्स से एंड हो रहा है तो टू से डिविजिबल हो जाएगा, तो ये इवन नंबर है, तो इसका स्क्वायर, इसका स्क्वायर करने पर भी क्या आएगा इवन नंबर आएगा। ठीक है स्टूडेंट्स, इसी तरीके से यहाँ पे देखो 8204, 4 से एंड हो रहा है, इवन नंबर है, तो उसका स्क्वायर भी क्या आएगा इवन नंबर आएगा। ठीक है स्टूडेंट्स, बहरहाल हमको यहाँ पे ये बताना था कौन से नंबर ऐसे हैं जिनका स्क्वायर ऑड आता है, तो वो नंबर आपके कौन से, ये मैं टिक कर दे रहा हूँ, एक तो ये वाला, ठीक, और एक ये वाला, ये आंसर लिखा हुआ है, आप पढ़ लीजिए, इसको नोट कर लीजिए। Okay students.